और सावन मास पवित्र संकल्प के लिए पवित्र कारियों के लिए बहुत उत्तम माना जाता है और आज जब लोकतंत्र के मंदीर में इस सावन के पवित्र मास में मिल रहे हैं तो यह लोकतंत्र का मंदीर ऐसे अनेक पवित्र कारिय करने के लिए इससे बड़ा उत्तम अवसर नहीं हो सकता है मुझे विश्वास हैं कि सभी मान्य सावसद मिल करके इस सत्र का जनहित में सरवाधीक उप्योग करेंगे सावसद की जो जिम्मेवारी हैं और सावसद में हर सावसद की जो जिम्मेवारी है ऐसे अनेक कानूनों का बनाना उसकी विस्तार से चर्चा करना बहुती आवशक है और चर्चा जितनी ज़्यादा होती है चर्चा जितनी ज़्यादा पहनी होती है उतना जनहित में दूर गामी परणाम देने वाले अच्छे निर्णे होते हैं सदन में जो मानिय सावसद आते हैं वो धर्ती से जुड़े हुए होते हैं जनता के दुख दर्त को समझने वाले होते हैं और इसलिए जब चर्चा होती है तो उनकी तरफ से जो विचार आते हैं वो जड़ों से जुड़े हुए विचार आते हैं और इसलिए चर्चा तो समर्द होती है निरने भी ससक्त होते हैं परणामकारी होते हैं और इसलिए मैं सभी राजनितिक दलों को सभी मानने सांसदों को इस सत्र का भरपूर उप्योग करके जन हित के कामों को हम आगे बढ़ाएं यह सत्र अनेक रुप से महत्वका भी है क्योंकि इस सत्र में जो बिल आये जा रहे हैं वो सीधे सीधे जनता के हितों से जुड़े हुए हैं हमारी युवापीडी जो पूरी तरह डिजिटल वर्ल्ड के साथ एक पकार से नेत्रुत पकर रही है उस समय देटा प्रोटेक्शन बिल देश के हर नाधरी को एक नाया विश्वास देने वाला बिल है और विश्व में भारत की प्रतिष्ठा बदाने वाला बिल है उसी प्रकार से नेश्वास रिसर्ट फाउंडेशन ये भी लेनारेफ नई शिक्षानिती के संदर्ब में एक बहुत बड़ा एहम कडम है और इसका उप्योग अनुसांसान तो अनुसांदान को बद लेना इनुवेशन को बल देना रिचर्ट को बल देना और हमारी हुआ पीड़ी जो विश्व के अंदर नए उपक्रमों के द्वारा विश्व का नेत्रुत्व करना का सामर्त रखती है उनके लिए बड़ा आउसर दे करके आ रही है जनविश्वास बिल सामान ने मानवी के परती भरोसा करना अने कानूनों को डिक्रिमिलेज करना इस मुहिम को आगे बढ़ाने वाला इबिल उसी प्रकार से जो पुराने कानून है उनको खतम करने के लिए भी एक बिल में प्रावधान किया जा रहा है हमारे यहाँ सदियों से एक परंपरा रही है कि जब विबाद हो तो समवात से सुलजाय जाए मिडियोशन की परंपरा हमारे देश की बहुत सदियों पुरानी है उसको अब कानूनी आधार देते हु attentive मिडियोशन बिल नाने के दिशा में इस सत्र का बहुत बड़ा उप्योग है जो अनेक विवादों से सामान्य से सामान्य मानवी से ले करके असामान्य संजोगों को भी मिल बैठ करके सुल जाने का एक मजबूत जीव बढाएगा इसी प्रकार से डेंटल मिशन को लेकर के एक बिल जो हमारे डेंटल कॉलेजिस के लेकर मेडिकल के चात्रों के लिए एक नई विवस्ता को आकार देगा ऐसे अनेक महत्वपूर्ण बील इस बार इस सत्र में संसज में आ रहे हैं तब ये जन हितके हैं ये युवा हितके हैं ये भारत के उजवल भविश्य के लिए हैं मुझे भिश्वास है कि सदन में जंभीरता पुर्वगिन बिलो पर चर्चा करके हम बहुत तेजी से राष्ट हित के महत्वपूर्ण कदमों को आगे बढ़ाएंगे साथियों आज जब मैं आपके बीच आया हूँ इस लोकतंत्र के मंदीर के पास खड़ा हूँ तब मेरा रदय पीड़ा से भरा हुआ है क्रोध से भरा हुआ है मनिपूर की जो घटना सामने आई है किसी भी सब्वे समाज के लिए ये शर्मसार करने वाली घटना है पाप करने वाले गुना करने वाले कितने हैं कौन है वो अपनी जगा पे है लेकिन बेज़्जती पुरे देश की हो रही हैं एक सो चालिस करोड देश वाचों को सर्मसार होना पड़ रहा है मैं सभी मुख्मंत्रियों से आगरे करता हूँ कि वे अपने राज्य में कानून व्यवस्ता को और मजबूत करें खास करके हमारी माता और बहनों की रक्षा के लिए कठोर से कठोर कदम उठाएं गटना चाहे राजस्तान की हो जटना चाहे चत्तिसगट की हो गटना चाहे मनिपूर की हो इस देश में हिंदुस्तान के किसी भी कोड़े में किसी भी की राज्य सरकार में राज नीतिक बाद विवाद से उपर उठ करके कानून व्यवस्ता का महत्माएं नारी का सम्मान और मैं देश वाज्यों को विश्वाद गिलाना चाहता हूँ किसी भी गुलेकार को बख्षा नहीं जाएगा कानून अपनी पूरी शक्ती से पूरी सक्ती से एक के बाद एक कदम उठाएगा मनिपुर की इन बेटियों के साथ जो हुआ है इसको कभी माप नहीं किया जा सकता है बहुत दन्यवाद दोस्तों किसी भी गुलेकार को बहुत दोस्तों प्रधान मोंत्री न Likewise na रहाँ ए। प्रकार मनिपुरा मुख्वामुटी गराकिक भुजाई दियेले जी राज्यो खनार आइन शिरिंखला पुरिसीटी थिक परी बोले आरो एजी जो गहिन न कांदर खईते जोरिता बैक्ती हकला उसीद हास्ती दिबोले आरो हे भुग्तो भुगी के गराकिक नियाई दिबोल विडियो सार्फेस होई से जीटो भीडियो कारने हमोग्र भीशाद भारत लज्जानाता हुजे हमोग्र भारत वेले सोलीक आइन शिरिंखला निदी दिबोले भुग्त प्रधानमटी नेंढरमदीर, मनिपुरा घतनाकले प्रधानमटी मंतिबबह एको सोलीक झुटी जानता होइसे डूखीक रैहाइडिया नहभारो लगोटें मुख्या मंट्री, मौनीपूरा मुख्या मंट्री एक एखे त्रत कह ठोल अबले अहबान जिनाई अइसे, आइंट श्रीफिया अचेल प्रधानमंत्री नरेंडर मोधिर प्रधानमंत्री नरेंडर मोधिर कहने वीडियों टू अता ग्रिश। करलते हैं इंतेलoten में ज गुरीयों के का माँगने पतों आंगा में लारा कमा जैस कमी असलोबも ौं। खुद खुद पूस कोरी थोका होई से अरो अना कोता हम आरोखे की वे बस्थालोई मुख्धन मोंत्री एज इन बाट आए बाट आर पिसद मुनिपूरा रोखी साहभी कोते हस्तम होब रहता कोई तो एफ एर टेखस्थी दिनों आकोते लोज होई सिले एफ एफ एर भुक्त केटिया कोरायत तो कुराहब कारण प्रधारमंट्री कोरायके कोई से कुनों दुखी हारी जबनवारी भा आएने केटिया रहायनी दिभा कुनों एज अन दुखी के गुदि के वीडियो जेतु जल जल पापट कोई सपस्ट होए से एई बरबर कंड लिपतो ठोका प्रोती पापट कोराया शारी मेर घतोना पुली हंडे कोरा होए से किन्टो एतिया उसपस्ट कोई एट ट्ठा जानी बपुरा हुआ नाय कारण तीनी मेर पुरा हिंखार जोई जोली उठीसेल मोनिपुरत जी जोई आजिव दब दपाई जोली आया से मोनिपुरत हांती के टिया होब एह हंदबाद आजी हदनाद एह बिखोए ते स्थान लवकुरार हमभावना निच्छाइ ठाकीब पाठा हुआ दोता बिखोए प्रथम्तो बिखोए होईसे प्रधान मॉन्ट्रिया ता खनिक एक मॉन्टोवर प्रकाह कोई लेकरने एता वीडियो आत्म प्रकाह कोई यार गट्टान तर नाए और एक अंदरलो को जी हकल जोरीतो हे हकल ग्रेप्टार कोरी पोलागे। मैं पुनर कोई सु एजन ब्याक्तिक एजन अभिजुक्तक ए मुहुर्टार ग्रेप्टार कोड़ा होई से खुधापुसा क्रुई ठका होई से किन्टू एता गठाको बलाई भो हमक्रो घटनार गुसर रुजु होई से आजि तेखस्थी दिन पूर्वे और गोती से ले हाथखोट्तो दिन पूर्वे किसी भी सब्वे समाज के लिए ये शर्मसार करने वाली घटना है पाप करने वाले गुना करने वाले कितने हैं कौन है वो अपनी जगापे है लेकिन बेज़्जती पुरे देश की हो रही हैं एक सो चालिस करोड देश वाचों को सर्मसार होना पड़ रहा है मैं सभी मुख मंत्रियों से आगरे करता हूँ कि वे अपने राज्य में कानून व्यवस्ता को और मजबूत करें खास करके हमारी माता और बहनों की रक्षा के लिए कठोर से कठोर कदम उठाएं गटना चाहे राजस्तान की हो जटना चाहे चत्तिस गट की हो गटना चाहे मनिपूर की हो इस देश में हिंदुस्तान के किसी भी कोड़े में किसी भी की राज्य सरकार में राज नीतिक बाद विवाद से उपर उठ करके कानून व्रदस्था का महत्माएं नारी का सम्मान और मैं देश वाजियों को विश्वाद दिलाना चाहता हूँ किसी भी गुनेकार को बख्षा नहीं जाएगा कानून अपनी पूरी शक्ती से पूरी सक्ती से एक के बाद एक कदम उठाएगा मनिपूर की इन बेटियों के साथ जो हुआ है इसको कभी माप नहीं किया जा सकता है बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों किया बाद जुनाई से प्रधार मंची गोड़ा किया अमी ख़बर धर अब बहतो राखिम हमोई हो से आनिटी बानी चिक बिरो तेर क्या वह स्ट्रॉंग नहाए माइथान स्ट्रॉंग माइथान स्टीन निर्मन और मान डंड़ 66